नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। मैं आरपी सिंह आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे विशेष कार्यक्रम धम्मदीप में। दर्शकों, धम्मदीप में आज राजगीर के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और इस पर विस्तृत जानकारी देने के लिए हमारे मध्य उपस्थित हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी। आपने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आप देश विदेश में अनेकों सम्मानों से अलंकृत होने के साथ साथ अनेकों मंचों पर बुद्धिज्म पर अपने विचार रख चुके हैं। तो हम स्वागत करते हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी का। नमो बुद्धाय भंते जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स।
भंते जी, एक बार फिर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं तथा आपको धन्यवाद देता हूं कि हमें आपने अपना आशीर्वाद दिया। अब समय को देखते हुए आज के विषय पर हम चलते हैं। आज का विषय है राजगीर के बारे में। कृपया इस पर आप अपनी विस्तृत जानकारी दें और हमारा ज्ञानवर्धन करें। भंते जी।
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी। आज हम लोग इस धम्मदीप में विस्तार से चर्चा करेंगे राजगीर के बारे में। राजगीर यह एक बहुत ही प्रसिद्ध नगर रहा है। यह पटना से 100 किलोमीटर की दूरी पर बिहार राज्य में स्थित है, जो कि 5 पहाड़ियों से घिरा हुआ है। यहाँ की सुंदरता बहुत ही अधिक है। यहाँ का वातावरण, यहाँ का चारों तरफ से पेड़ पौधे से ढका हुआ यह स्थान जो कि प्राचीन काल से ही एक बहुत महत्वपूर्ण नगर रहा है और इसलिए इसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक देखने के लिए मिलती रहती है। प्राकृतिक सौंदर्य से यह नगर काफ़ी कुछ हमें आकर्षित लगता है और इसलिए इस जगह के जब हम बात करते हैं तो पाते हैं कि बौद्ध धर्म से भी ये काफ़ी संबंधित रहा है, क्योंकि यहाँ पर तथागत गौतम बुद्ध का आगमन हुआ। इसी जगह से राजा बिंबिसार थे, इसी जगह से जीवक थे और यहाँ पर उन्होंने काफ़ी कुछ अच्छी तरह से इस जगह को उन्होंने अच्छा बनाया। जब आप देखेंगे तो मगध की राजधानी जैसे आप देखते हैं तो आप पाएंगे कि यह भी नगर उस काल में बहुत ही प्रसिद्ध हुआ करता था और यह स्थान जो कि नालंदा ज़िले में स्थित है।
वर्तमान में भी। और इसकी खूबसूरती जो कि दूर दूर तक जो है वो पूरी तरह से हमें आकर्षित करते रहती है। तो इस तरह का एक बड़ा प्रभाव जो है वो हमें राजगृह के अंदर देखने के लिए मिलते रहता है। तो राजगृह जो कि पहले से ही एक प्रसिद्ध नगर हमें देखने के लिए मिला और राजा बिंबिसार जो कि इस नगर के रहने वाले थे, उन्होंने यहाँ पर तथागत गौतम बुद्ध के आगमन पर बड़ी अच्छी तरह से उनके सम्मान हेतु व्यवस्था की थी और बाद में उन्होंने वेणुवन भी तथागत गौतम बुद्ध को दान दे दिया था। तो यह एक बड़ी हमें प्रसिद्धि देखने के लिए मिलती रहती है। उसी तरह से जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि इसी स्थान पर तथागत गौतम बुद्ध के द्वारा आगमन पर यहाँ पर बहुत सारा जब संघ इकट्ठा हो गए तो यहाँ पर उन्होंने संघ की निर्मित की। जब 1250 भिक्षु एक साथ आ गए तो यह वही स्थान है जहाँ पर ये धम्म की निर्मित की गई, या जिसे हम संघ निर्मित कहते हैं। तो संघ की निर्मित जब 1250 भिक्षु यहाँ पर हो गए तो उन्होंने संघ बनाया। तो इस तरह से एक बड़ा जो काम है, जो घटनाएं हैं, वो हमें राजगीर में होते हुए देखने के लिए मिलती है। सारिपुत्र जो कि वह नालंदा जिले के ही रहने वाले थे, तो उन्होंने भी यहाँ पर आकर ध्यान साधना की। जब आप देखेंगे तो गधरकूट पर्वत जिसे हम नाम देते हैं तो वो राजगृह में ही स्थित है और यहाँ पर उन्होंने काफ़ी दिनों तक ध्यान साधना का अभ्यास किया, लोगों को मार्गदर्शन किया। और उसी तरह से जब देखेंगे तो तथागत गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद पहली संगति भी इसी राजगृह में आयोजित की जाती है, सप्तपर्णी गुफा में, और जिसकी अध्यक्षता महाकाश्यप ने की थी। तो इस तरह से एक बड़ा प्रसिद्ध जो नगर है राजगिरी, जहाँ पर बड़ी संख्या में उस काल में भिक्षु लोग भी रहा करते थे और पहली संगति में 500 अरहत भिक्षुओं ने हिस्सा लिया। ये उस समय बड़ी एक चिंतन की बात थी कि तथागत गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के बाद एक चिंता बड़ी थी लोगों में कि सुभद्र नाम के जो एक भिक्षु थे वो बड़े प्रसन्न हो गए, अच्छा हो गया तथागत गौतम बुद्ध हमारे बीच से चले गए। वो काफ़ी खुश प्रतीत हो रहे थे। तो महाकश्यप के सामने एक बड़ी चुनौती थी कि इसे कैसे हम लोग ऐसे प्रसंगों को हल कर सकें जो कि लोग अब ये कंट्रोल कैसे किए जा सकेंगे। इसलिए पहली संगति बुलाई गई जहाँ पर 500 अरहत भिक्षुओं ने भाग लिया और फिर भिक्षु उपाली और भिक्षु आनंद को संघ के माध्यम से अपनी बात रखने के लिए यह आह्वान किया गया। और तब भिक्षु उपाली ने विनय के बारे में बताया और दूसरा धम्म के बारे में भिक्षु आनंद ने बताया। तो इस तरह से पहली संगति का संगायन जो है हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलते रहता है। और जिस जगह ये सप्तपर्णी गुफा है वहाँ से आप देखेंगे तो गर्म पानी अभी भी बाहर निकलता है। लोग यहाँ पर जाकर स्नान करते हैं और जिसे गर्म कुंड का पानी ऐसा नाम दिया गया, तो वह लोग वहाँ पर आकर के नहाते हैं और ये स्थान काफ़ी महत्वपूर्ण है। जब देखेंगे तो 500 अरहत भिक्षु इसी जगह आकर के उन्होंने लंबे समय तक धम्म का और विनय का उन्होंने डिस्कशन किया और तब कहीं जाकर के पहले संगति के माध्यम से धम्म और विनय के बारे में ये सभी की मान्यता बनी। ये कोई साधारण नहीं, एक बड़ी घटना थी जो राजगृह में घटित हुई थी। उसी तरह से आप देखेंगे तो यहाँ पर जो कि राजा बिंबिसार, यहाँ के वो राजा हुआ करते थे, उन्होंने भी तथागत गौतम बुद्ध के लिए काफ़ी कुछ उन्होंने सहायता प्रदान की, संघ को सहायता प्रदान की। और इसलिए उन्होंने चूँकि वह शहर से बहुत नज़दीक भी नहीं और बहुत दूर भी नहीं था वेणुवन, लेकिन उन्होंने तथागत गौतम बुद्ध को दान दिया था। तो इस तरह से आप जब देखेंगे कि ये 5 पहाड़ियों से घिरा हुआ नगर जो कि सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ही मजबूत हैं और ये प्राकृतिक सौंदर्य से भरा पड़ा हुआ है। यहाँ पर आज जब आप देखेंगे तो प्राचीन काल में तो ये विहार बनाए ही बनाए गए हैं, जो कि जीवक बहुत ही अच्छा एक वैद्य था जो बड़े बड़े रोगों का इलाज किया करता था। और उसने जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि तथागत गौतम बुद्ध के लिए भी उन्होंने कैसे वह उनका इलाज किया जा सकता है, उनकी सुरक्षा की जा सकती है। इसलिए पूरी तरह से वह समर्पित भावना से श्रद्धा उनके मन में रहा करती थी और श्रद्धा से वो उनकी सेवा करते थे, उनकी देखरेख करते थे। उन्होंने भी अपना एक जो वेणुवन है वो उन्होंने भी दान दिया था। वहाँ पर विहार बनाया गया। और फिर इस तरह से आप देखेंगे कि प्राचीन विहार इस राजगृह में बने, जहाँ पर धम्म का प्रचार प्रसार हुआ और ये बहुत ही प्रसिद्ध स्थान जहाँ पर लोग श्रद्धा से यहाँ पर दर्शन करने के लिए अभी भी वर्तमान में आते हैं। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए आपने देखा कि कालांतर में यहाँ पर एक शांति स्तूप बनाया गया है। शांति स्तूप जो कि शांति का एक प्रतीक है और ये उस पर्वत पर बनाया गया जहाँ पर तथागत गौतम बुद्ध स्वयं काफ़ी दिनों तक रहे, उन्होंने वहाँ पर ध्यान साधना का अभ्यास किया। तो इस तरह से राजगीर अपने ख्याति के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है।
जितने इसके बारे में बताया जाए तो आप देखेंगे कि यहाँ पर अभी भी जो लाखों लोग हैं इस जगह में आते हैं। यहाँ पर बहुत सारे जो विदेशी विहार भी देखने के लिए मिलते हैं। जैसे आप देखेंगे तो Laos, Cambodia, Vietnam, Thailand, Myanmar, ऐसे कई अलग अलग जगह के जो विहार हैं वो हमें देखने के लिए मिलते हैं। तो इस तरह से एक बड़ी उपलब्धि जो है वो राजगृह के बारे में देखने के लिए मिली। और राजगृह चूँकि यह यहाँ पर राजा अजातशत्रु जो कि बिंबिसार का बेटा था, वह पहले संगति के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ कोऑपरेट किया। उन्होंने कहा कि नहीं, धम्म एक गतिमान होना, धम्म की सुरक्षा करना, धम्म का पालन पोषण करना, यह हमारा परम कर्तव्य है। इसलिए जो लंबे समय तक पहली संगति चल रही थी उसको अच्छी तरह से यदि किसी ने सपोर्ट किया है तो वह राजा अजातशत्रु, जो कि वहाँ राजगृह के राजा हुआ करते थे। इसके इर्द गिर्द तो आप देखेंगे कि अलग अलग जगह है, लेकिन इसकी सुरक्षा के दृष्टिकोण से आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि राजगृह बहुत ही सुरक्षित स्थान है, जो कि घने जंगलों से, घने पेड़ पौधों से बड़ा सौंदर्य, यहाँ की सुंदरता जो है वो हर एक आदमी को मन को मोह लेती है। तो इस तरह का एक बड़ा राजगृह का जो अस्तित्व है वो हमें देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पर बड़ी संख्या में बौद्ध भिक्षु भी उस काल में रहा करते थे, जिन्होंने तथागत गौतम बुद्ध ने यहीं से सब लोगों को एक उपदेश दिया था। चरत भिक्खवे चारिकं बहुजन हिताय बहुजन सुखाय लोकानुकंपाय अद्दाय हिताय देव मनुष्यानंग आदि कल्याणं मध्यम कल्याणं पर्योशानं कल्याणं। कि हे भिक्षुओं, तुम्हें चारिका करनी है, लोगों को उपदेश करना है, लोगों को उनके कल्याण के लिए, उनके सुख के लिए, उनके दुखों को दूर करने के लिए धर्म का प्रचार प्रसार करना है। उसके लिए आप चारिका करते रहिए, चलते रहिए, क्योंकि ये मेरा धर्म यह शुरुआती दौर पर, मध्य में और अंततः भी कल्याणकारी है। इस तरह की देशना जो है वो तथागत गौतम बुद्ध ने इसी जगह दी थी और कहा था कि एक साथ दो मत जाइए। यदि आप प्रचार प्रसार करने के लिए एक ही दिशा में बहुत सारे भिक्षु चले जाएंगे तो बाकी की दिशा खाली हो जाएगी। इसलिए उनकी मान्यता थी कि सभी ने अलग अलग दिशाओं में जाना चाहिए, एक साथ दो नहीं बल्कि एक दिशा में एक जाना चाहिए। इस तरह की जो उनकी संकल्पना है वो हमें देखने के लिए मिलती है। और जब उन्होंने संघ बनाया, क्योंकि शुरुआती दौर पे दो ही शरण गमन हुआ करती थी, बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, क्योंकि संघ नहीं बनाता तो वह धीरे धीरे जब उन्होंने पहली देशना दी सारनाथ में, तो सबसे पहले 5 उनके शिष्य हुए।
फिर आप देखेंगे कि यश पुत्र जो भिक्खु बन गया था, उनके फिर पास 4 और साथी, तो ऐसे धीरे धीरे संख्या संघ में आती गई। और फिर आप देखेंगे कि नदी काश्यप, उर्वेला काश्यप, गया काश्यप, ऐसे 3 ये काश्यप बंधु जिन्होंने दीक्षा ग्रहण कर ली और बौद्ध धर्म का वह अनुयायी हो गया। तो ऐसे कुल मिलाकर 1250 भिक्खुओं की संख्या होने पर जो उन्होंने संघ निर्माण किया, तब जाकर के संघं शरणं गच्छामि किया गया। इसलिए जिस दिन उन्होंने ये घोषित कर दिया संघ, तब आप देखेंगे वह दिन था माघ पूर्णिमा का दिन, क्योंकि यह घोषणा और इसकी निर्मिति राजगिरी से हमें देखने के लिए मिलते रहती है। इसलिए राजगृह यह संघं शरणं गच्छामि का यह एक उत्पत्ति का स्थान हमें देखने के लिए मिलता है, क्योंकि तथागत ने तो शुरुआती दौर पर ऐसी कोई व्याख्या नहीं दी या ऐसा उपदेश नहीं दिया, लेकिन आप धीरे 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 जब लोग जुड़ते गए और धीरे धीरे ये कारवां बढ़ते गया, तो आप देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में बौद्ध उपासक उपासिकाएं भी बाद में धीरे धीरे शामिल होते गए। लेकिन भिक्खुओं का संघ वह तैयार होने के बाद सबको उन्होंने उपदेश दिया है। इसलिए यह नगर जो कि विश्व प्रसिद्ध नगर है, जहाँ पर दुनिया के लोग अभी भी राजगृह में आते हैं और उस गदर्भ पर्वत के ऊपर में वह जहाँ तथागत गौतम बुद्ध सारिपुत्र जैसे बहुत ही प्रख्यात और यशस्वी और जो बहुत ही ज्ञानवान थे, ऐसे भिक्खु लोग वहाँ पर रहे। इसलिए लोग वहाँ पर आकर के ध्यान साधना का अभ्यास करते हैं और शांति का अनुभव करते रहते हैं। इसलिए राजगिरी एक शांति के लिए भी जाना जाता है, क्योंकि यहाँ का वातावरण जिस तरह से देखने के लिए मिलेगा तो यहाँ की प्रसिद्धि भी काफ़ी हमें देखने के लिए मिलते रहती है। इसलिए तथागत गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित घटित हुई घटनाओं का यह एक महत्वपूर्ण स्थान है, जो दुनिया भर में यह जाना जाता है अपनी खुद की प्रसिद्धि के लिए या अपने कार्यों के लिए, विशेष तौर पर तथागत गौतम बुद्ध के जीवन काल की घटित हुई घटनाओं के लिए। क्योंकि यदि यहाँ पर ऐसा कोई घटित नहीं होता, ऐसी कोई घटनाएं नहीं जुड़ी होती, तो इस समय कैसे राजगीर के बारे में जाना जाता। लेकिन यह राजगिरी चूँकि यह एक ऐसा शहर जाकि यदि वर्तमान में यदि उतना बड़ा भी नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर बड़ी संख्या में जो पर्यटक हैं वो यहाँ पर देखने के लिए आते हैं। तो आप जब आप वर्तमान में देखेंगे तो शांति स्तूप के तरफ जाने के लिए आपने देखा कि यहाँ पर रोपवे बना हुआ देखने के लिए मिलता है।
कुछ विकसित हुआ भाग यहाँ पर हमें देखने के लिए मिलेगा। और अलग अलग जगह के यहाँ पर जो विहार है, जो टूरिस्ट लोग आते हैं वहाँ पर जाकर के वह सुख और शांति का अभ्यास करते रहते हैं, क्योंकि जब तक हम अपने जीवन काल में वो चीज़ों को नहीं बना पाएंगे तो आप देखेंगे कि कैसे हम इसको जीवन में वह सभी संभावनाओं को, चूँकि तथागत गौतम बुद्ध के काल में यहाँ पर जो घटित हुई घटनाएं हैं वो हमें देखने के लिए मिलते रहते हैं। इसलिए तथागत गौतम बुद्ध ने यहाँ के लोगों को बहुत उपदेश दिया कि आप लोग अपने जीवन को कैसे अच्छा बना सकते हैं। और ऐसे ही नालंदा ज़िले के आप देखेंगे तो मोगलायन, जो कि वो उसी जगह के रहने वाले थे, उनके भी वो संजय के शिष्य थे। और जब ये दोनों संजय के शिष्य थे, जिनके पास में 250 शिष्य हुआ करते थे, लेकिन वे तथागत गौतम बुद्ध की शिक्षाओं से बहुत ही प्रभावित हुए, क्योंकि वह उस समय राजगृह में के वेणुवन में ठहरे हुए थे। और कौंडिन्य ने जब चारिका करने के लिए जाता है तो बड़ा शांत स्वभाव से अच्छी तरह से अपने मध्यम गति को वह प्रदर्शित करता है। तो सारिपुत्र जब देखता है कि हाँ ये कोई श्रमण है जो बहुत ही अच्छी तरह से इसकी गति है, तो उसको जान करके उसे लगता है कि इससे कुछ पूछना चाहिए। और उन्होंने पूछ लिया आप किसके शिष्य हैं? तब तथागत गौतम बुद्ध के बारे में उन्हें बताया कि मेरे जो आचार्य हैं, मेरे जो गुरु हैं, मैं तथागत गौतम बुद्ध का शिष्य हूँ। तो उन्हें बड़ा आश्चर्यचकित बातें लगी और उनको लगा कि उनसे मिलना चाहिए। और तथागत गौतम बुद्ध से मिलने के बाद वो काफ़ी प्रभावित हो जाते हैं और वह संजय का जो शिष्य बने हुए थे वो संजय का शिष्य तो त्याग देते हैं और वह तथागत गौतम बुद्ध के शिष्य हो जाते हैं। तो कुल मिलाकर के जो 250 शिष्य थे वो भी तथागत गौतम बुद्ध के संघ में शामिल हो जाते हैं। शुरुआती दौर पर जब देखेंगे तो यही भिक्खवे कह के सभी भिक्खुओं की दीक्षा हुआ करती थी, लेकिन अब धीरे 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 अब ये संघ तैयार हो गया। तो आप देखेंगे कि तीन तरह का शरण गमन अब यहाँ से प्रारंभ हो जाता है। क्योंकि सारनाथ से बुद्ध और धम्म ये शरण गमन की जाती थी, लेकिन बड़ी संख्या में जब बौद्ध भिक्खु संघ में शामिल हो गए तब देखा गया कि संघं शरणं गच्छामि, वह गूंज राजगृह की धरती से हमें उड़ती हुई देखने के लिए मिलती रहती, क्योंकि यहाँ पर बड़ी संख्या में एकत्रित होकर भिक्खुओं ने पवरना किया, भिक्खुओं ने पातिमोक्ष का अभ्यास किया।
और भिक्षु लोग एकत्रित होकर के वह अपने नियमों को, अपने आचरण को, अपने जीवन शैली को वहाँ पर ठीक तरह से करने के लिए वह इकट्ठा होकर उसका अभ्यास करने पर जोर देते रहते थे। तो सबसे पहले यदि कहीं बड़ी संख्या में भिक्षु लोग इकट्ठा हुए या वहाँ पर सब लोग मिलजुल कर रहे तो वह कहीं और स्थान नहीं था। प्रारंभ का सबसे प्रथम स्थान हमें राजगृह देखने के लिए मिलते रहता है, जो कि पूरे संसार में यह जाना जाता है। इसलिए तथागत गौतम बुद्ध के देशनाओं से प्रभावित होकर, उनके जीवन शैली से प्रभावित होकर वह दूसरों के बारे में इतना हित के करने के लिए वो विचार करते रहते हैं। उसके बारे में यह सोच करके, जान करके, चूँकि ये श्रमण थे इसलिए राजा बिंबिसार ने उन्होंने अपने घर पे भिक्षु संघ के साथ बड़े पैमाने पर उन्होंने तथागत गौतम बुद्ध को आमंत्रित किया था। जब आप देखेंगे तो अनाथ पिंडक की भी प्रथम जो भेंट यदि दिखने के लिए मिलती है तो वह राजगृह में है। चूँकि वह राजा बिंबिसार उनके रिश्तेदार थे और जब वो उनके घर पे आए तो उन्होंने देखा कि यहाँ तो कोई चक्रवर्ती राजा के आगमन का कुछ संदेश लग रहा है, लेकिन उन्होंने पाया कि नहीं, यह तो तथागत गौतम बुद्ध के लिए, उनके संघ के लिए यहाँ पर तैयारी की गई। तो बड़े प्रभावित हुए। उन्हें लगा कि नहीं, मुझे भी तथागत गौतम बुद्ध को जानना और सुनना चाहिए। जब उन्होंने सुना तो अनाथ पिंडक बड़े प्रभावित हुए और वह यहाँ से राजगृह से प्रेरणा लेकर गए कि नहीं, मैं भी कभी न कभी तथागत गौतम बुद्ध और उनके संघ को मैं अपने घर आमंत्रित करूँगा भोजन दान हेतु। और ये उनकी जो राजगृह में ली गई प्रतिज्ञा जो थी वो कभी ना कभी पूरी होगी। तो हम देखते हैं कि वह भी ये सोचते रहता है कि मैं भी ऐसा सुंदर सा विहार तथागत गौतम बुद्ध के लिए बनाऊंगा, और उन्होंने बनाया। और बाद में हम देखते हैं कि उन्होंने उनको आमंत्रित करके उन्हें विहार समर्पित कर दिया। तो इस तरह की जो घटनाएं राजगृह जो कि बहुत ही अच्छा स्थान है, जहाँ पर एक सुरक्षा के दृष्टिकोण से भी काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान हमें राजगृह देखने के मिलते रहता है। इसलिए ये राजगृह जो कि तथागत गौतम बुद्ध के जीवन की घटनाओं को यह प्रदर्शित करता है। आज भी जब आप देखेंगे तो वह बार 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 2500 साल पुरानी यादों को प्रदर्शित करते रहता है कि यह स्थान इसी जगह में कुछ खास नियमों को लागू किया गया, यहाँ संघ की निर्मित की गई, यहाँ पर उपदेश दिए गए हैं। तो यह तथागत गौतम बुद्ध के जीवन काल से जुड़ी हुई घटनाएं जो कि अभी भी हमें वह प्रदर्शित करती रहती है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर विहार बनाया गया, यहाँ पर स्तूप बनाया गया, यहाँ पर अलग अलग जगह के लोग आकर के उन्होंने अपनी श्रद्धा व्यक्त की है कि ये स्थान जो कि पहले संगति के जहाँ पर 500 अरहत भिक्खु इकट्ठा हुए थे, ये कोई साधारण बातें नहीं लगती। 500 अरहत भिक्खु का इकट्ठा होना यह बहुत बड़ी बात मानी जाती है। इसलिए इस जगह लोग अभी भी श्रद्धा के भाव को मानते हुए या उनको जीवन काल में जीते हुए आप देखेंगे तो पाएंगे कि ये 500 अरहत भिक्खु का आगमन यह वैशाली की धरती के लिए बहुत ही श्रेष्ठ बात मानी जाती है। जब देखें तो शुरुआती दौर पे पहली संगति में भिक्खु आनंद को संगति में आने से मना कर दिया गया था, क्योंकि वह अरहत नहीं बने थे, कुछ उन पर आरोप थे। लेकिन बाद में देखते कि जैसे जैसे समय नज़दीक आ गया संगति का, वैसे ही भिक्खु आनंद अरहत बन जाते हैं और उन्हें भी इस पहली संगति में सप्तपर्णी गुफा में उन्हें आने का अवसर मिल जाता है। शुरुआती दौर पे तो ये अवसर उन्हें प्राप्त नहीं हुआ था, लेकिन धीरे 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 जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि वह पूरी तरह से उनको अवसर दिया गया और वह एक बड़ी संगति के पहली बार 500 अरहत भिक्खु एक जगह इकट्ठा होकर के वहाँ चिंतन और मनन करते हैं। महाकाश्यप जो कि बहुत ही वरिष्ठ भिक्खु थे, जिनको लगा कि धम्म की हमें सुरक्षा करनी चाहिए, धम्म को हमें प्रोटेक्शन देना चाहिए, और इस दृष्टिकोण से उन्होंने सब वरिष्ठ भिक्खु को यहाँ पर आमंत्रित किया। आमंत्रित करने के बाद जो कि सप्तपर्णी गुफा इस बात की गवाही देती है कि यही वह स्थान है जो 500 अरहत भिक्खुओं को यहाँ पर उन्होंने एक साथ बैठ करके कुछ निर्णय लेने के लिए, कुछ धम्म का प्रतिपादन करने के लिए, धम्म की सुरक्षा के दृष्टिकोण से यहाँ पर वो जो मीटिंग आयोजित की गई थी, तो उसका जो श्रेय प्राप्त होता है सबसे पहले जहाँ पर इसकी शुरुआत की गई थी तो वह है राजगृह को जाता है। इससे पहले तथागत गौतम बुद्ध के जाने के बाद कहीं पर भी ये संगति नहीं हुई, जो यहाँ से शुरुआत की गई है वह राजगृह। इसलिए राजगृह कोई साधारण स्थान नहीं है, यह एक धार्मिक नगरी के रूप में इसे हम जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर धम्म को बड़ा बढ़ावा मिला, धम्म को एक विकसित रूप हमें देखने के लिए मिलते रहता है। तो संघ निर्मित के बाद राजगृह से ही जो भिक्खु है वो चारों दिशाओं में आगे बढ़े, जहाँ जाकर के उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार और प्रसार किया। ये कोई साधारण घटना नहीं है, बल्कि दुनिया में मानव कल्याण के लिए प्रथमतः यदि भिक्खु को जिस जगह से पहली बार चारों दिशाओं में फैलने के लिए कहा गया हुआ है राजगृह, जहाँ पर लोगों ने ये शपथ ली, प्रतिज्ञा ग्रहण की कि हम अलग अलग दिशाओं में जा कर के धर्म का प्रचार और प्रसार करने पर जोर देते रहेंगे। तथागत का यह जो उद्देश्य था वो कहीं धीरे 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 अब साकार हो रहा था। और जहाँ से ये स्थान की शुरुआत की गई, जहाँ से ये प्रचार प्रसार करने के लिए, तो आप देखेंगे कि वह राजगृह की धरती जहाँ पर भिक्षुओं को अलग अलग दिशा में भेजने के लिए यहाँ पर एक नियमबद्ध तरीके से, अच्छी तरीके से जो प्रोत्साहित किया गया भिक्षुओं को, वह स्थान हमें देखने के लिए मिलता है। तो वो कोई और नहीं बल्कि राजगीर है, जहाँ पर तथागत गौतम बुद्ध ने अभिधम्म की भी देशना दी, सारिपुत्र ने अभिधम्म की देशना दी। सारिपुत्र बहुत ही जानकार थे, सेनापति थे। उन्होंने धम्म को पूरी तरह से रक्षा करने के लिए या धम्म को और भी आगे गति देने के लिए पूरी तरह से वह तटस्थ रहते थे। उनका जो हेतु था कि धम्म का प्रचार और प्रसार करना, क्योंकि वह नालंदा के नालक ग्राम के रहने वाले थे, उस जिले के रहने वाले थे सारिपुत्र। इसलिए उस जगह, उस क्षेत्र में उनकी ठीक तरह से पकड़ थी, चूँकि वह बुद्धिमान होने की वजह से, बहुत ही पारंगत होने की वजह से, उनके अंदर में नेतृत्व गुण होने की वजह से वह सेनापति कहलाने वाले यदि कहीं किसी जिले के हमें देखने के लिए मिलता है तो वह नालंदा, जो कि राजगृह से बहुत ही नज़दीक हमें देखने के लिए मिलते रहता है। इसलिए यह कोई ज़्यादा दूर नहीं है। जब आप देखेंगे तो बोधगया, नालंदा और राजगृह, ऐसे तीन स्थान हमें एक सिमिलर एक रास्ते में हमें देखने के लिए मिलते रहता है। इसलिए यह स्थान राजगृह जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, जिसके बारे में आज हम नौ लोगों ने विस्तार से चर्चा की, आप सब लोगों ने सुना। सबके प्रति ढेर सारी मंगल कामनाएं। आप सुखी हो, दीर्घायु हो, स्वस्थ रहे। बहुत शुभ मंगलम।
भंते जी बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ पधारे और हमारे दर्शकों को इस विषय पर बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी। तो साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में बस इतना ही। अब समय हो चुका है आज के प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उसके पहले आपको बताते चलें कि आपके मन में भी जो प्रश्न हो, जो जिज्ञासाएं हों, वह आप इस प्रोग्राम में पूछ सकते हैं। यह प्रोग्राम आपका है और आप अगर इस पे अपना कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9639010109 पर अपना प्रश्न भेज सकते हैं, या हमारी ईमेल आईडी subhartibuddha@gmail.com पर भी आप भेज सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप अपनी जिज्ञासाओं को दबाएंगे नहीं और हमारे हजारों दर्शकों जैसे आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन अपनी जिज्ञासा के बारे में हमें प्रश्न लिखेंगे और भंते जी के ईमेल के द्वारा या उसी व्हाट्सएप के द्वारा आप जवाब भी जानेंगे।
तब तक मैं आरपी सिंह भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।